Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. This is your teacher Shilpi Tiwari और आज class 5th gk का जो न्यू टॉपिक हम करने वाले हैं उसका नाम है bioreserves. So children, from the very beginning of the chapter हम उन एनिमल्स और उन प्लांट्स के बारे में पढ़ रहे हैं जो कि आ गए हैं इंडेंजर की लिस्ट में, है ना। क्या मतलब होता है इंडेंजर्ड का? भाई इंडेंजर्ड का मतलब ये होता है जो बहुत जल्दी क्या होने वाले हैं, एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। So we learned about those plants, we also learned about some animals which are going to extinct soon. तो क्या किया जा सकता है, क्योंकि हमने ये तो देखा कि ये सारे प्लांट्स और एनिमल्स क्या हैं, इम्पॉर्टेंट हैं हमारे लिए। सो, इस फूड चेन को बचाने के लिए और इकोसिस्टम में बैलेंस को मेंटेन करने के लिए हमें इन प्लांट्स और एनिमल्स को एक्सटिंक्ट होने से रोकना है। और इसलिए चिल्ड्रन हमारे कंट्रीज़ की गवर्नमेंट और बाकी कंट्रीज़ की गवर्नमेंट और कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर स्कीम तैयार की, प्रोग्राम तैयार किया, जिसमें चिल्ड्रन उन्होंने इन्वॉल्व किए national parks, wild life sanctuaries और bioreserves, ताकि जिस प्रकार से इन एनिमल्स का और इन प्लांट्स का पोच हो रहा है, माने अवैध शिकार हो रहा है, काटे जा रहे हैं बिना बताए, चोरी छुपे प्लांट्स हटाए जा रहे हैं, एनिमल्स का शिकार किया जा रहा है, इन सारे कामों को रोक सकें। तो इस प्रकार के ऑर्गेनाइजेशंस बना दिए गए और इस प्रकार के national parks, wild life sanctuaries और bioreserves को बनाया गया ताकि ये एनिमल्स, ये प्लांट्स आराम से एनवायरनमेंट में रह सके। यस चिल्ड्रन, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी था क्योंकि अगर ये प्लांट्स और एनिमल्स धीरे धीरे अगर हमसे दूर हो गए तो चिल्ड्रन वो दिन भी दूर नहीं जब हम भी सरवाइव नहीं कर सकेंगे। और इसलिए इस सारे प्रोग्राम्स को बहुत सीरियसली लिया गया ताकि हमारे फ्लोरा और फाउना अर्थ में ईजिली सस्टेन कर सके। And that is why we are going to learn about bioreserves today. ठीक है, सो आज हम जानेंगे कि ये bioreserves क्या होता है, क्यों बनाया गया है, किस प्रकार के ये bioreserves होते हैं और किस तरह से हमारे फ्लोरा और फौना को आराम से रहने में मदद करते हैं। So children, are you ready? So let's start the chapter bioreserves. Okay, क्योंकि हमने ये तो देखा कि हमारे इन अमेजिंग ट्रीज को, इंडेंजर्ड प्लांट्स को, ये जो एनिमल्स हैं जो बहुत जल्दी ख़त्म हो रहे हैं, उनका शिकार किया जा रहा है, ये सब धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, नंबर्स में रिड्यूस हो रहे हैं। जो पहले 100 नंबर के थे, for example if they are in hundreds children, now they are just in 10 और 20।
और अगर इन्हें रोका नहीं गया, इन्हें बचाया नहीं गया, तो ये सब क्या हो जाएंगे, हमेशा हमेशा के लिए दुनिया से ख़त्म हो जाएंगे और वही हमें नहीं होने देना है। भाई आगे भी लोग आएंगे, फ्यूचर जनरेशन आएगी, उन सबको भी तो ये सब देखने का हक है कि नहीं है। और इसलिए चिल्ड्रन ये ऑर्गेनाइजेशंस ने, गवर्नमेंट्स ने मिलकर बहुत सारे ऐसे नेशनल पार्क्स, सेंचुरीज और bioreserves स्टार्ट किए। ठीक है, तो आज हम ये बायो रिजर्व और you can say biosphere reserves के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको जानना है what is biosphere reserves. All right, so biosphere reserves are the protected areas meant for the conservation of plants and animals. So children, जो biosphere reserves होते हैं वो एरियाज प्रोटेक्टेड होते हैं, ठीक है, माने कि आप चाह के भी वहाँ के प्लांट्स और एनिमल्स को नुकसान नहीं पहुँचा सकते, क्योंकि अगर आपने ऐसा किया तो वो क्राइम कहलाएगा और आपको पनिशमेंट भी मिल सकती है, ठीक है। सो, इसलिए चिल्ड्रन वो सारा एरिया जो बायो रिजर्व के अंदर आता है, that area is the protected area meant for the conservation of plants and animals. भाई बात तो यही है कि हमें अपने फ्लोरा और फौना को अच्छे से रखना है, प्रोटेक्ट करके रखना है, कंजर्व करके रखना है, और इसलिए इस प्रकार के biosphere reserves का निर्माण किया गया जगह जगह पे। Okay, in our own country India there are 18 biosphere reserves. Can you imagine 18 biosphere reserves? Yes, in our country. और ऐसे चिल्ड्रन कितने biosphere reserves पूरे वर्ल्ड में बनाए गए हैं, और सबका मकसद और सबका एम यही है to protect them from the extinction, to protect the area meant for the conservation of plants and animals. ठीक है भाई, अर्थ हम सबका है, उसी प्रकार से प्लांट्स और एनिमल्स का भी है। तो अर्थ में कुछ एरियाज रिजर्व कर दिए गए हैं जो कि प्लांट्स और एनिमल्स के लिए हैं कि वो आराम से जैसे जीना चाहें कर सकें, है कि नहीं। धीरे धीरे क्या हो रहा है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ बढ़ रही हैं, घर बन रहे हैं, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, रोड्स बन रही हैं, ब्रिजेस बन रहे हैं, उसके कारण क्या हो रहा है, प्लांट्स कट जाते हैं, प्लांट्स ट्रीज कटते हैं तो फॉरेस्ट ख़त्म हो जाते हैं, फॉरेस्ट ख़त्म होते हैं तो एनिमल्स और ट्रीज प्लांट्स का जो हैबिटेट है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है, और इस प्रकार से चिल्ड्रन इनके नंबर्स क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, क्योंकि या तो ये मारे जाते हैं, ओके, या इनका शिकार हो जाता है, या फिर वो इस प्रकार के ह्यूमन एनवायरनमेंट में सर्वाइव नहीं कर पाते। और इसलिए सब लोगों ने ये डिसाइड किया, ओके, कि भाई इनके लिए भी कुछ एरियाज क्या किया जाएगा, कंजर्व किया जाएगा, जिसमें ये प्लांट्स और एनिमल्स आराम से रह सके। Okay, so some areas in this whole planet Earth are reserved for them, ताकि उनको जैसे जीना है वो वैसे जी सके और उस एरियाज में किसी भी प्रकार का कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, किसी भी प्रकार का निर्माण वाला काम नहीं होगा, ना ही वहाँ कोई ह्यूमंस कुछ शिकार कर सकते हैं, ना ही वहाँ पे किसी प्रकार की ह्यूमन एक्टिविटीज़ हो सकती है। वो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स और एनिमल्स के लिए है कि वो आराम से वहाँ पर जीवन अपना निकाल सके। क्लियर चिल्ड्रन, आपको ये समझ में आ गया कि biosphere reserves या bioreserves क्यों बनाए गए हैं? वो इसलिए बनाए गए हैं कि कुछ एरियाज को, प्लैनेट अर्थ के कुछ एरियाज को क्या कर दो, प्रोटेक्टेड कर दो, ताकि हम अपने प्लांट्स और एनिमल्स को कंजर्व करके रख सकें, बचा के रख सकें। It also restores the traditional life of the tribal living in that vicinity. So children, साथ साथ आपको पता है कि आज से कई हजार साल पहले हमारे पूरे अर्थ में ट्राइबल्स भी रहते थे, आज भी रह रहे हैं। ट्राइबल्स कौन लोग होते हैं? वो लोग जो नॉर्मल ह्यूमंस की तरह नहीं रहते, उनकी अपनी एक दुनिया है, उनके अपना कुछ कल्चर है और वो जंगलों में रहना पसंद करते हैं। They do not want to come and live in the city like other people do, and that is why they only want to be in the forest. उनके अपने रूल्स होते हैं, अपने कल्चर्स होते हैं और इनको हम कहते हैं ट्राइबल। सो चिल्ड्रन, जिस प्रकार का ह्यूमन इंक्रोचमेंट बढ़ रहा था, ह्यूमन एक्टिविटीज़ बढ़ रही थी, फॉरेस्ट ख़त्म किए जा रहे थे, इन ट्राइबल्स के घर भी ख़त्म हो रहे थे। भाई ट्राइबल्स अगर फॉरेस्ट के डेंस एरियाज़ में रहते हैं, अगर वो सारे फॉरेस्ट के फॉरेस्ट कट हो रहे थे, तो इस प्रकार की प्रॉब्लम किसको हो रही थी? ट्राइबल्स वालों को भी हो रही थी। और इसलिए फिर ये डिसाइड किया गया कि जो भी bioreserves बनेंगे उसमें हम एक और पॉइंट ऐड करेंगे, वो ये करेंगे कि जो ट्रेडिशनल लाइफ है ट्राइबल्स की, जो उस एरिया में रहते हैं, उसको भी हम एज इट इज़ रखेंगे, जैसे वो लोग जीना चाहते हैं उनको भी जीने देंगे। भाई हर एक इंसान, हर एक लिविंग बीइंग का क्या है, राइट है अर्थ में रहने का, उसको जैसे रहना है, है कि नहीं। और अगर हम अपने सेल्फिश के कारण कंस्ट्रक्शन करते हैं, रोड्स बना रहे हैं, रेलवेज निकाल रहे हैं, घर बना रहे हैं और इस तरह से फॉरेस्ट को कट डाउन कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, तो इन लोगों का नुकसान हो रहा था। और इसलिए फिर bioreserves बनाया गया कि फ्लोरा फाउना को भी प्रोटेक्ट करेंगे और साथ में जो ट्राइबल लोग रहते हैं, जो अपने ट्रेडिशनल वे, जो बहुत प्राचीन समय से अपना एक ट्रेडिशन फॉलो कर रहे हैं, उनको भी उसी प्रकार से रहने देंगे और वो उस एरियाज में प्रोटेक्टेड रहेंगे, कोई उन्हें छू नहीं सकेगा, कोई उन्हें किसी भी प्रकार की तकलीफ नहीं पहुंचा सकेगा। ठीक है, तो ये सब इस प्रोग्राम के अंदर आया, bioreserves के अंदर आया।
They conserve the biodiversity of that area. फिर जो भी एरिया को, जिस भी क्षेत्र को bioreserves घोषित किया गया कि भाई ये एक एरिया है, इसको हम बायो रिजर्व घोषित करते हैं, तो उस एरिया के बायोडाइवर्सिटी को कि भाई जैसा नेचुरली वो होना चाहिए उसको एज इट इज़ छोड़ दिया गया कि भाई आराम से प्लांट्स उगे, ट्रीज उगे, आराम से एनिमल्स को जहाँ घूमना है वो घूमे, ट्राइबल्स को जैसे रहना है वो रहें, उस एरिया को कोई भी डिस्टर्ब नहीं कर सकेगा, किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। ये डिसाइड हुआ इस bioreserves के प्रोजेक्ट में। और इस तरह के bioreserves कुल कितने हैं हमारे कंट्री में? 18। Okay, how many? 18। And do you know the first bioreserve of our country India? वो कौन सा था? वो था चिल्ड्रन नीलगिरी bioreserves. कौन सा था? Nilgiri bioreserve which is located in Western Ghat. Okay, Western Ghat के एरिया में सबसे पहला बायो रिजर्व बनाया गया 1986 में चिल्ड्रन। ओके, जिसको, जिस, जिसका मतलब ये था कि उस एरिया को जो बायो रिजर्व नीलगिरी का घोषित किया गया उस एरिया को क्या कर दिया जाएगा, पूरी तरह से छोड़ दिया जाएगा और जैसे प्लांट्स और एनिमल्स को जीना है उनको जीने दिया जाएगा। साथ में वहाँ के जो भी ट्राइबल्स लोग हैं, जो भी लोग जैसा रहना चाह रहे हैं, उनको भी डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। तो ये था आपका first bio reserve project which happened in Nilgiri children in Western Ghat. तो पहला जो बायो रिजर्व बना था वो था Nilgiri bio reserve which was constructed in 1986। फिर जब उसके फ़ायदे देखे गए कि अरे यार ये तो बहुत अच्छा है, इससे तो बहुत सारे प्लांट्स एनिमल्स सब बच रहे हैं, प्रोटेक्टेड हैं, दे आर हैप्पीली लिविंग, उनके इस एरिया को कोई भी नुकसान नहीं पहुंच रहा है, हम उन्हें आराम से कंजर्व और प्रोटेक्ट कर पा रहे हैं। और इस तरह से फिर धीरे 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 कितने bioreserves आज की डेट में हैं? 18 bioreserves हैं। Okay, so in terms of general knowledge also you need to remember this, that which was the first bioreserve in India and in total how many bioreserves are there in India children. Okay, so understood what is the meaning of bioreserve? जहाँ पे फ्लोरा और फाउना को एक एरिया दिया जाता है कि उन्हें वहाँ पे किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा, they are protected and they are conserved. All right, और साथ में the tribals can also come and live over there and nobody will disturb them. Clear? So bioreserves are the protected areas meant for the conservation of plants and animals. ठीक है?
Okay. There are 18 biosphere reserves in India established by the government that protect large areas of natural habitats. Yes children, तो 18 biosphere reserves हैं और उन्हें कौन बनाया है? गवर्नमेंट बनाते हैं अंडर दी यूनेस्को चिल्ड्रन, ठीक है। और ये प्रोटेक्ट करते हैं large areas of natural habitats. भाई जैसे घूमना है जानवरों को, पौधों को जैसे उगना है, जहाँ उगना है, वो बिल्कुल अब नेचुरली वहाँ पर उगेंगे और इस तरह से बायोडाइवर्सिटी को क्या किया गया, प्रमोट किया गया। और इस तरह से क्या हुआ कि जो एनिमल्स इतनी स्पीड से रिड्यूस हो रहे थे, नंबर्स में कम हो रहे थे, इस प्रकार के बायोस्फीयर्स बनने के कारण क्या हुआ, उनके नंबर्स इंक्रीज होने लग गए। यस चिल्ड्रन, अदरवाइज टाइगर्स जो इतनी स्पीड में ख़त्म हो रहे थे इंडिया से, उनको बचाने के लिए हमें इस प्रकार के कुछ प्रोग्राम्स को क्या करना पड़ा, हमें अटेम्प्ट करना पड़ा, हमें इन्हें प्रमोट करना पड़ा। और इसलिए bioreserves हो गए, नेशनल पार्क्स हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गई, ये सब बनाया गया ताकि हम इन एनिमल्स को ख़त्म होने से रोक सकें। क्लियर? ओके चिल्ड्रन, तो can you see this image? इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो हिप्पोपोटामस है ये आराम से जंगलों में घूम रहे हैं और इन्हें कोई छू नहीं सकता। उस एरिया में किसी भी प्रकार का शिकार नहीं होगा। It will be taken as natural, all right, and the way they want to live, they can live their life to the fullest. All right, so there are 18 biosphere reserves in India established by the government that protect large areas of natural habitats. Okay children, all right. These areas are provided with the buffer zones that are open for some economic uses. और सुन लो, इन एरियाज के साथ में कुछ बफर जोन्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं, कुछ एक्स्ट्रा एरियाज भी प्रोवाइड किया जाता है। सपोज मान लो कि 20 किलोमीटर्स का bioreserves बनाया गया है, तो बफर जोन में 8-10 किलोमीटर और इस एरिया में ऐड करके दिया जाता है ताकि वहाँ पर कुछ इकोनॉमिक यूजेस का काम हो सके। कुछ अगर एनिमल्स के लिए ट्रीटमेंट का काम होना हो, कुछ फूड का काम होना हो, वो वहाँ पे इकोनॉमिक पर्पस के लिए गवर्नमेंट बफर जोन भी दे के रखती है। क्लियर? सो देख सकते हैं कि एक तो एरिया आपका प्रोटेक्ट कर दिया गया, कंजर्व कर दिया गया फ्लोरा फाउना के लिए, और साथ में कुछ बफर जोन भी दे दिया जाता है, ओके, ताकि वहाँ पर कुछ इकोनॉमिक काम भी हो सके।
Not only the flora and fauna but also the humans inhabiting these areas protected. So children, जिस भी क्षेत्र को bioreserves घोषित कर दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, और मान लीजिए कि उस एरिया में पहले से ही क्या हो रहा हो, कुछ लोग रह रहे हों, ह्यूमंस वहाँ पर रह रहे हों, तो उनके उस एरियाज को भी प्रोटेक्ट किया जाता है। ऐसा नहीं कि उनके एरियाज को नहीं प्रोटेक्ट करेंगे, ऑलराइट, उनको प्रॉब्लम करेंगे, उनको डिस्टर्ब करेंगे, नो। अगर उस क्षेत्र में, जो भी क्षेत्र डिसाइडेड हो जाता है कि इसको बायो रिजर्व बनाया जाएगा, उस एरियाज में जो भी कुछ अगर ह्यूमंस का भी हैबिटेट हो, ह्यूमंस के घर हो, किसी प्रकार का उनकी कोई चीज़ उसमें हो, तो उसको भी बराबर प्रोटेक्ट किया जाता है। किसके साथ साथ? फ्लोरा माने के plants and trees and fauna माने के एनिमल्स के साथ। तो कितनी अच्छी बात है ये, इजंट इट? कितनी अच्छी स्कीम है कि भाई इससे एक एरिया क्या हो रहा है, प्रोटेक्ट हो रहा है, ना वहाँ पे किसी प्रकार का कंस्ट्रक्शन होगा, ना वहाँ पे किसी प्रकार की प्लांट्स कटिंग होगी, ना वहाँ पे कोई घर बनेंगे। जैसा नेचुरली वहाँ पर है, जिस प्रकार से नेचर ने उस एरिया को बनाया है, वो एज इट इज़ वहाँ चलेगा। और इस तरह से हम बहुत सारी चीज़ों को सेव कर पाएंगे, राइट, और अपने इन्वायरमेंट के साथ फ्रेंडशिप और स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे। सो बेसिकली ये bioreserves, ये नेशनल पार्क, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज इसीलिए बने थे ताकि ह्यूमंस और इन्वायरमेंट का कनेक्शन और स्ट्रॉन्ग हो सके। We should know the importance of this environment and that is why जब पहले बहुत जल्दी जल्दी ये सब इन्वायरमेंट खत्म हो रहे थे due to the heavy construction, इन सब पे रोक लगाई गई और इस प्रकार के एरियाज को ये डिसाइड किया गया कि इनको हम bioreserves बनाएंगे। ओके, अब एक, एक और इंपॉर्टेंट बात कि 18 biosphere reserves में द लार्जेस्ट bioreserves कहाँ पर है आपका? Gulf of Kutch in Gujarat. कहाँ पर? Gulf of Kutch in Gujarat. So you have to remember this. Gujarat का गल्फ ऑफ कच्छ जो है वो सबसे बड़ा bioreserves है इंडिया का, क्योंकि एरिया जो है वहां का वो सबसे बड़ा उसको मिला है। एंड द स्मॉलेस्ट वन जो है that is in Assam. Okay, that is in Assam. So you have to remember this also कि सबसे बड़ा जो आपका बायो रिजर्व है वो कहाँ पर है, that is in Gujarat, Gulf of Kutch. और जो स्मॉलेस्ट वन है वो कहाँ है, that is in Assam children. और टोटल नंबर ऑफ bioreserves कितने हैं, देयर आर 18 इन नंबर। और फर्स्ट वन जो कंस्ट्रक्ट हुआ था that happened in Nilgiri Western Ghats in the year 1986. Okay, The bioreserves are identified the man and biosphere reserve program to promote sustainable development. So yes children, ये reserves को identify कैसे किया गया कि man माने humans और उनके साथ साथ environment biosphere reserve program और किस लिए ताकि sustainable development promote हो सके। What do you mean by sustainable development? So when you will go to your higher classes, आपको sustainable development समझाया जाएगा. But I will just give you the glimpse of it. Sustainable development में वो सारी चीज़ें आती हैं जिनका हमें इस्तेमाल इस प्रकार से करना है ताकि फ्यूचर जनरेशन भी उनका इस्तेमाल कर सके। ठीक है, ऐसा ही नहीं कि सिर्फ सेल्फलेसली सोच के मतलब अपना निकाल के हम सारी चीज़ें अभी ख़त्म कर दें। No, we should always use everything in sustainably form. माने कि अगर आप कोई भी नेचुरल रिसोर्स भी यूज़ कर रहे हो, लाइक कोल यूज़ कर रहे हो, पेट्रोलियम यूज़ कर रहे हो, ये धीरे धीरे क्या होंगी, ख़त्म ही होंगी। और अगर ख़त्म हो जाएंगी तो क्या होगा, इनसे जो भी चीज़ें हमें मिलती हैं वो मिलना भी बंद हो जाएगा। लेकिन जो फ्यूचर जनरेशन आएगी उनके लिए हम क्या छोड़ के जा रहे हैं, nothing. And that is why sustainable development programme start हुआ, जिसमें हमें चीज़ों को कैसे यूज़ करना है, इस प्रकार से यूज़ करना है ताकि हम उसे पूरी तरह ख़त्म भी ना कर दें और आने वाले जनरेशन के लिए कुछ चीज़ें छोड़ के जाएं। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट बहुत बड़ा फैक्टर था बायो रिजर्व प्रोग्राम को स्टार्ट करने का, है कि नहीं? अगर आप सोचो कि एनिमल्स जो इंडेंजर्ड लिस्ट में आ गए थे, जो धीरे-धीरे कम हो रहे थे नंबर्स में, और आपके ट्रीज और प्लांट्स जो नंबर्स में कम हो रहे थे, अगर उन्हें नहीं रोका जाता, बचाया जाता इस प्रकार के bioreserves को बनाकर, तो क्या हम छोड़ के जाते अपने आगे वाले जनरेशन के लिए? And that is why such program was absolutely needed, children, and it actually worked. जैसे ही bioreserves program शुरू हुए, कंस्ट्रक्शन हुआ, एरिया को डिक्लेयर कर दिया गया कि ये एरिया इस शहर का bioreserves में आता है, बस कुछ ही दिन के बाद में सारी चीज़ें बैलेंस्ड हो गई। ठीक है, This program initiated by UNESCO in 1971. और सबसे पहले bioreserves का जो प्रोग्राम था वो किसने स्टार्ट किया था? UNESCO in 1971, having the thing thought in mind of sustainable development. ठीक है, यूनेस्को क्या होता है? यूनेस्को का फुल फॉर्म भी याद रखना है। It is United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. Okay, Scientific and Cultural Organization, इसको कहते हैं हम यूनेस्को, जिसका जो मेन ऑफिस है that is in Paris, France में। ओके, यूनेस्को क्यों बनाया गया था? यूनेस्को एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हम ह्यूमंस को एनवायरनमेंट के साथ क्या करते, कनेक्ट करते हैं। We create strong bond between the humans and the environment. Also ये जो यूनेस्को है ये प्रमोट करता है अच्छी खासी क्वालिटी एजुकेशन, कि सबको एक अच्छी क्वालिटी एजुकेशन मिले, सबको पता होना चाहिए कि हमारे लिए एनिमल्स और प्लांट्स कितने इंपॉर्टेंट है, हमें अपने एनवायरनमेंट के बारे में पता होना चाहिए, हमें अपने हेरिटेज के बारे में पता होना चाहिए, राइट। तो ये सारी चीज़ें यूनेस्को के अंदर आती है। It was started in 1946, children. The first program when it was initiated anything by UNESCO, it happened in 1946. United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. तो सारी चीज़ें culturally related, education related, scientific related, ये सब किसके अंदर आता है? यूनेस्को के अंदर आता है। ठीक है, अब जैसे हमने जो चैप्टर किया था अमेजिंग ट्रीज में, जिसमें हमने ओल्डेस्ट ट्री, टॉलेस्ट ट्री सब पढ़ा, तो ये सब किसके द्वारा प्रोटेक्टेड है? यूनेस्को द्वारा, है ना, कि भाई इनको कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। जो पुरानी पुरानी मॉन्यूमेंट्स हैं, जो हमारे एंसेस्टर्स हमारे लिए छोड़ गए हैं, उन सबको यूनेस्को क्या करता है, पहले जाके देखता है, पूरा रिसर्च करता है और उसे लगता है कि अगर ये बिल्डिंग बचाने लायक है तो उसको अपने यूनेस्को प्रोग्राम के अंदर डाल लेता है। ठीक है, तो इस प्रकार से यूनेस्को के बहुत सारे प्रोग्राम्स चल रहे हैं और इसी तरह का एक प्रोग्राम उनका हुआ सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ठीक है, और इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट में उन्होंने क्या कहा कि bioreserves बनाए जाएं ताकि ह्यूमन और एनवायरनमेंट का कनेक्शन और भी स्ट्रांग रहे, इकोलॉजिकली हम सब कुछ बैलेंस करके चलें, एनवायरनमेंट अपना अच्छा रखें, पोल्यूशन फ्री रखें और एनिमल्स और प्लांट्स को हम इंडेंजर होने से बचाएं, एक्सटिंक्ट होने से बचाएं। Clear? So this is very important. UNESCO, which started in 1971 to promote bioreserves. And children, what is the full form of UNESCO? It is United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Clear? All right.
Next, this program recognizes area which are the world's most typical terrestrial and coastal ecosystems. किस प्रकार से ये प्रोग्राम ये रिकॉग्नाइज करता है कि इस क्षेत्र को बायो रिजर्व बनाना चाहिए? तो चिल्ड्रन, जो दुनिया के सबसे ज़्यादा टेरेस्ट्रियल और कोस्टल इकोसिस्टम्स हैं, जहाँ पे आपको बहुत सारे जानवर मिलेंगे, कोस्टल एरियाज मिलेंगे, उस प्रकार के क्षेत्र को यूजुअली गवर्नमेंट bioreserves घोषित कर देती है। That exhibit approaches on live and works in harmony with nature. और इस प्रकार से क्या होता है, हमारा जो रहना और काम करना होता है वो नेचर के साथ मिलकर करना होता है, है कि नहीं? अगर हम धड़ल्ले से इंडस्ट्रीज़ खोलते चले जाएं, फैक्ट्रीज खोलते चले जाएं, उनका काला काला धुआं एनवायरनमेंट में उड़ाते चले जाएं, तो क्या होगा, हमारा एनवायरनमेंट ही गंदा होगा और धीरे धीरे हमें बैड एयर मिलेगी, है कि नहीं? लेकिन जो प्रोग्राम है जो कि स्टार्ट किया गया है यूनेस्को के द्वारा, उसमें ये कहा गया कि भाई हमारा काम क्या है, हमारा काम ये है कि नेचर के साथ मिलजुल के काम करना, ठीक है, किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाना, रहो आराम से काम करो, लेकिन नेचर के साथ किसी भी प्रकार का ना समझौता करते हुए, like we should not at all disturb the natural ecosystem. Okay, क्योंकि अगर हमने उसको किसी प्रकार का नुकसान पहुंचाया तो हमें डबल होके वो चीज़ मिलती है, लाइक भयंकर बाढ़ आ जाएगी, तूफान आ जाएंगे, स्टॉर्म्स आ जाएंगे, राइट, अर्थक्वेक आ जाएगा। And that is why it is said that we should always take care of our nature. तो ये प्रोग्राम में ये सारी चीज़ें थी। Then that demonstrates the achievement of a sustainable balance between conserving natural ecosystems and biodiversity. तो बेसिकली इस प्रोग्राम में क्या बोला गया कि आप अचीव करोगे क्या, सस्टेनेबल बैलेंस, है ना, एक प्रकार का बढ़िया सा बैलेंस जिसमें हम अपने नेचुरल इकोसिस्टम्स को कंजर्व भी करेंगे, माने प्लांट्स एनिमल्स को कंजर्व भी कर पाएंगे, और साथ में बायोडाइवर्सिटी जिस प्रकार का नेचुरल एनवायरनमेंट होना चाहिए उसको भी मेंटेन कर पाएंगे। अगर हमने इस प्रकार के यूनेस्को के प्रोग्राम को फॉलो किया कि हमने किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाया, अपना भी काम कर रहे हैं, उतने ही रिसोर्सेज का यूज़ कर रहे हैं जितनी हमें ज़रूरत है, बाकी रिसोर्सेज को हम सेव कर रहे हैं, सिक्योर कर रहे हैं, अपने कंजर्व कर रहे हैं प्लांट्स एंड एनिमल्स को, और साथ में बायोडाइवर्सिटी को कंटिन्यू कर रहे हैं अच्छे से। तो इस तरह से हम सबके लिए बहुत अच्छा काम करेंगे और हमारी बॉन्डिंग नेचर के साथ में और भी स्ट्रांग हो जाएगी। क्लियर? इतना समझ में आ गया आपको? All right.
Next, national parks and sanctuaries. So children, जैसे bioreserves होते हैं उसी प्रकार से नेशनल पार्क्स और सेंचुरीज भी बनाए गए, लेकिन इन तीनों में ना बहुत थोड़ा-थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। bioreserves भी हमारे देश में है, जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया गल्फ ऑफ कच्छ, नीलगिरी, ये जो एरियाज हैं इनको हमने किस में रखा है, bioreserves में। और उसी प्रकार के हमारे पास नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी हैं, जैसे काजीरंगा नेशनल पार्क्स, कान्हा किसली, तो इस प्रकार के ये नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी हैं। बहुत थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है चिल्ड्रन, लेकिन येस एब्सोल्युटली तीनों में क्या है, अलग-अलग बातें हैं। For the conservation of wildlife and flora, many biosphere reserves, national parks and wildlife sanctuaries have been made in various states. Yes children, हर एक स्टेट में देखते हुए कि किसकी क्या रिक्वायरमेंट है, कहाँ पे कौन सी चीज़ खतरे में ज़्यादा है, कहाँ पे कौन से एनिमल्स को ज़्यादा ख़त्म किया जा रहा है, प्लांट्स कट किए जा रहे हैं, उस हिसाब को देखते हुए गवर्नमेंट ने हर स्टेट में national parks, wild life sanctuaries और bioreserves का निर्माण किया। Biosphere reserves are specially protected natural areas to preserve flora and fauna. So biosphere reserves तो हमको पता है क्या होते हैं, that they are protected natural areas to preserve flora and fauna. कि भाई एक एरिया है उसको बस घोषित कर दिया गया है बायो रिजर्व एरिया। अब वहाँ पे जिस प्रकार से भी काम हो रहा है, जिस प्रकार से भी प्लांट्स उग रहे हैं, ट्रीज बढ़ रहे हैं, एनिमल्स एक दूसरे का खुद शिकार कर रहे हैं, है कि नहीं, उनको जैसे रहना है उनको वैसे ही हाल पे छोड़ दिया जाए, उस वहाँ पे किसी भी प्रकार का इंटरफेरेंस ना हो उस एरिया में, ठीक है। इसे हम कहते हैं बायो रिजर्व एरिया कि भाई एक क्षेत्र लिया, वहां पे हमने उसको घोषित कर दिया बायो रिजर्व, अब वहां पे ना कोई कटिंग ऑफ ट्रीज होगी, ना वहां पे कुछ कंस्ट्रक्शन होगा, जैसा वहां पे नेचुरल सिस्टम है उसको वैसे ही रहने दिया जाए, there should be no disturbances at all. इस तरह के एरिया को हम कहते हैं biosphere reserves, ठीक है। और ये कितने हैं, 18 in number. Poaching and killing of animals is illegal. Yes, ये तो हर ही जगह है कि आप क-, किसी भी प्रकार के एनिमल्स का शिकार नहीं कर सकते, ओके, मार नहीं सकते, क्योंकि पहले के ज़माने में इस प्रकार का कोई भी नियम नहीं बना था। एनिमल्स को तो फन के लिए, है ना, उड़ाया जाता था, माने उनके शिकार किया जाता था। राजा महाराजा लोग देखो कैसे शिकार पे निकल जाया करते थे, क्योंकि उस समय इस प्रकार के थॉट प्रोसेस ही नहीं था कि एनिमल्स भी दुनिया से ख़त्म हो सकते हैं। ये तो धीरे धीरे बाद में समझ में आया कि अगर यार इन एनिमल्स को नहीं बचाया गया तो ये तो ख़त्म हो जाएंगे। Okay, so now any time anywhere poaching and killing of animals is illegal children, बिल्कुल मना है, it is a crime. Okay, Bioreserves. Some of the national parks and sanctuaries are given below. Find out the states where they are located. Okay children, तो अब आपके सामने बहुत सारे national parks, wildlife sanctuaries, bioreserves दिए गए हैं। आपको चिल्ड्रन इस हेल्प बॉक्स की मदद से उनके लोकेशन को आइडेंटिफाई करना है। This question is very very important children, क्योंकि आगे जाके बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं कि ये फलाना फलाना नेशनल पार्क कहाँ सिचुएटेड है, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किस लिए फेमस है। Then you must know. So you learn all these national parks and the name of these national parks and of course their location. ठीक है, तो एक्सरसाइज सॉल्व करते जाएंगे और साथ में इन नेशनल पार्क्स के लोकेशन के बारे में भी डिस्कस करते जाएंगे। तो शुरू करें। Okay, the first is Kaziranga National Park. So children, Kaziranga National Park is situated in Assam. Where it is situated in Assam, children, right? And Kaziranga is famous for their one-horned rhinoceros. Okay, yes children, Kaziranga में एक नाक के सींग वाले राइनोसोरस हैं और ये फेमस ही है वन हॉर्न राइनोसोरस के लिए। And do you know one thing कि चिल्ड्रन जब नेशनल पार्क्स और bioreserves नहीं बन रहे थे तो बहुत ही जल्दी जल्दी ये वन हॉर्न राइनोसोरस एक्सटिंक्ट हो रहे थे, माने बहुत जल्दी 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 ख़त्म होते जा रहे थे। लेकिन children after this national park was built, bioreserves के और नेशनल पार्क के बनने से ये वन हॉर्न राइनोसोरस क्या हो गए, प्रोटेक्ट हो गए चिल्ड्रन, कंजर्व हो गए और अब इनकी संख्या धीरे धीरे बढ़ रही है। तो देखा आपने कितना फायदा है। Yes children, so Kaziranga National Park is in Assam. ठीक है, हमेशा याद रखना Kaziranga National Park is situated in Assam. Next, Gir National Park. Where is this Gir National Park located? So children, Gir National Park is located in Gujarat. Or do you know Gir National Park is famous for? It is famous for world roaming lions. माने पूरी दुनिया में जितने आराम से lions रोम नहीं कर पाते, गिर नेशनल पार्क्स में lions बहुत आराम से रोम कर पाते हैं, फ्रीली घूम पाते हैं। And that is why Gir National Park is famous all about in the whole world, children.
Yes, बहुत ही फेमस है, एशिया में फेमस है अपने फ्री रोम लायंस के लिए कि भाई वनों का राजा जब शेर है तो उसे घूमने की भी तो आज़ादी है ना, और वो प्रोवाइड की जाती है गिर नेशनल पार्क में, which is located in Gujarat. Okay, so Gir National Park is situated in Gujarat children. तो अगर आप गुजरात जाएं, असम जाएं, तो इन दोनों जगह जाना ना भूलें। एक तो आपको राइनोसोरस, लायंस मिलेंगे और साथ में दूसरे एनिमल्स भी मिलेंगे। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ ये राइनोसोरस और लायंस रहते हैं, दूसरे एनिमल्स भी रहते हैं। लेकिन एक जो वो फीचर जो इन नेशनल पार्क सेंचुरीज को फेमस बनाती है वो ये है। Okay, next Ranthambore National Park. So children, Ranthambore National Park नाम से ही आपको लग रहा है ना राजपुताना है कोई सा। So yes children, absolutely it is situated in Rajasthan, Sawai Madhopur. Okay, so Ranthambore is located in Rajasthan, Sawai Madhopur. Children, वैसे तो राजस्थान में बहुत सारे national park, wild life, bird sanctuaries are there. Okay, जिसमें से एक जो फेमस है वो है आपका Ranthambore. And do you know Ranthambore is famous for what? Children, it is famous for the tiger. Okay, and जब हमारे देश में इस प्रकार से शिकार करना जानवरों का अलाउड था, तो जो ये रॉयल लोग होते थे, राजा महाराजाओं लोग होते थे, वो रणथंभौर के जंगलों में जाके शिकार किया करते थे। यस, ये उनका एंटरटेनिंग जोन था, शिकार पे जाना। अब ना ये सारी चीज़ें बंद हो गई हैं, लेकिन उस समय जब पुराने ज़माने में इस प्रकार का कोई डर नहीं होता था कि एनिमल्स ख़त्म हो जाएंगे, कम हो रहे हैं, तो राजा महाराजा जो रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे, they used to go for their, they used to go and for the hunting children. और इस तरह से टाइगर्स के नंबर्स रिड्यूस होने शुरू हो गए थे रणथंभौर में। और फिर क्या बनाया गया? रणथंभौर नेशनल पार्क बनाया गया to control the numbers of the tigers children. Okay, next, Kanha National Park. Where is this? So Kanha National Park is also known as Kanha Kisli and it is located in Madhya Pradesh. Okay, और मध्य प्रदेश तो फेमस है ही टाइगर्स के लिए children. So yes, even your Kanha National Park is very very famous for the.
Tigers. और साथ में और भी आपको चीज़ें मिलती हैं, एनिमल्स मिलते हैं, ग्रीनरी मिलती है, लेकिन वैसे मध्य प्रदेश शेरों के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। Children, they are famous for their tigers. All right, so Kanha National Park is located in Madhya Pradesh in Mandla district. Clear? Okay, next one. Bandhavgarh National Park. So now after Kanha National Park, where is this Bandhav National Park? So children, Bandhav National Park is also in Madhya Pradesh. ठीक है, so Madhya Pradesh में बहुत पहले से ही जंगल बहुत हुआ करते थे। Okay, it is like so many you, you, you have forest, dense forest. और जहाँ पे ऐसे घने घने डेंस फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पे इन एनिमल्स का रहना तो बट ऑब्वियस है। और इसलिए मध्य प्रदेश में भी आपको काफ़ी wild life sanctuaries, national parks और bioreserves मिलेंगे चिल्ड्रन। ओके, तो उसी प्रकार का एक जो नेशनल पार्क है उसका नाम है Bandhavgarh National Park, which is located in Madhya Pradesh children. And do you know कि वैसे तो साइज में आपका Kanha National Park is bigger than Bandhavgarh, लेकिन Bandhavgarh is famous for its Bengal tigers. Yes, Bengal के टाइगर्स वैसे ही बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं और काफ़ी स्पेशल होते हैं। और ये बंगाल टाइगर्स लगभग लगभग 60 टू 70 बांधवगढ़ में हैं और ये बनाता है बांधवगढ़ नेशनल पार्क को फेमस। ओके, नेक्स्ट है your Corbett National Park. So children, ये जो नाम देख रहे हो आप Corbett National Park, it is the oldest national park. So kindly remember this. इतने सारे नेशनल पार्क्स के बारे में पढ़ रहे हो, लेकिन सबसे पुराना नेशनल पार्क कौन सा है? This is Corbett National Park which is located in Uttarakhand children. ठीक है, so it is located in Uttaranchal, Uttarakhand, and this is the oldest one, सबसे पुराना। क्लियर? सबसे पुराना नेशनल पार्क है Corbett National Park. Okay, next one, Sanjay Gandhi National Park. Where is this Sanjay Gandhi National Park located, children? So Sanjay Gandhi National Park is also located in the area of Madhya Pradesh, children. So as I already told you कि मध्य प्रदेश में आपको काफ़ी ज़्यादा नेशनल पार्क्स मिलेंगे and the reason being is their dense forest. ठीक है? Next, Rajaji National Park. So children, Rajaji National Park is also in Uttarakhand. Okay, so like Corbett National Park, Rajaji National Park is also in your Uttarakhand and it is famous for the tigers. Okay children, all right.
Next one, Sundarban National Park. So children, अब बारी आ गई है आपको ईस्ट में जाने की, और ईस्ट में जो फेमस नेशनल पार्क है उसका नाम है Sundarban National Park, which is in West Bengal. And this Sundarban National Park is famous for its Bengal tigers children. Yes, Sundarban National Park is famous for its Bengal tigers. अब हम बंगाल के टाइगर्स की इतनी बातें कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बंगाल के नेशनल पार्क में बंगाल टाइगर्स ही मिलेंगे ना। सो डेफिनेटली सुंदरबन में बंगाल टाइगर्स मिले जाते हैं। और वहाँ पे जो भी बहुत ज़्यादा फेरोशियस होता है, जो भी पर्सनालिटी, उसे बंगाल टाइगर की उपाधि दे दी जाती है, माने उसे एक निकनेम दिया जाता है। Yes, he is the Bengal tiger, जैसे सौरव गांगुली, राइट? ओके, नेक्स्ट है Keoladeo Ghana bird sanctuary. So children, ये कियोलादियो घाना बर्ड सेंचुरी के नाम से आपको समझ में आ रहा होगा that this is the sanctuary where the birds are protected and conserved. So yes, definitely it is a bird sanctuary. You will find variety of birds over here and they all are protected. No killing and no poaching is allowed here. Every killing and poaching is illegal and a very big crime. Clear? यहाँ पे अगर किसी ने मोर भी मार दिया तो वो भी क्राइम के अंदर जाएगा। Okay, but where is this located? Keoladeo Ghana Bird Sanctuary. So children, it is located in Rajasthan, Bharatpur. Okay, so this is located in Rajasthan and the area is Bharatpur. Okay, and the last one is Sariska National Reserve. So this is a kind of reserve children, जिसमें एरिया को रिजर्व घोषित कर दिया गया है and no disturbance and no interference in the lives of flora and fauna is allowed. But where is this Sariska National Reserve? So children, Sariska National Reserve is in Rajasthan Alwar district. Okay, तो इवन राजस्थान में भी आपको काफ़ी ज़्यादा नेशनल पार्क सेंचुरीज मिलेंगे। तो अगर आप कभी राजस्थान घूमने जाएं तो you must visit these national parks and wildlife sanctuaries children. ठीक है, तो आपको समझ में आ गया, ये लर्न करके रखना है, याद करके रखना है, क्योंकि हो सकता है कि कभी भी जीके के पेपर में इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछ दिए जाएं। और जीके तो आपको ध्यान में रखना ही है, क्योंकि general knowledge about everything is very very important. Okay, Now match the following. So अब आपको मैच द फॉलोइंग करना है, वो भी तीन के बीच में, वेरी वेरी सिंपल। यहाँ पे दिया गया हुआ है national park, biosphere reserve and sanctuary. अब इन तीनों को आपको इन स्टेटमेंट से मैच करके बताना है कि भाई कौन कौन सा सही है, है ना, बहुत ही simple. Okay, now the first is areas of protected land for conservation of wildlife, plant and animal resources and traditional life of the tribals living in the area is called national park, biosphere reserve या फिर सेंचुरी। तो आपको समझना है कि उस एरिया को जिसे हम प्रोटेक्ट कर लेते हैं, ओके, उस एरिया के लैंड को हम प्रोटेक्ट कर लेते हैं किस लिए? For the conservation of wild life, माने जंगली जानवरों को बचाने के लिए, प्लांट्स को बचाने के लिए एंड एनिमल्स के रिसोर्सेज को बचाने के लिए, और साथ साथ traditional life of the tribals, जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं, बहुत सालों से ट्राइबल्स लोग रह रहे हैं, उन लोगों के भी सारे जो भी कल्चर एंड ट्रेडिशंस को बचाने के लिए हम क्या एरिया को कंजर्व और प्रोटेक्ट करते हैं, उस एरिया का नाम क्या है? तो उस एरिया का नाम है biosphere reserve. यही तो था कि भाई वो लैंड जिसे प्रोटेक्ट कर दिया जाता है, जिसे क्या कर दिया जाता है, कंजर्व कर दिया जाता है फ्लोरा फाउना के लिए, और साथ साथ जो ट्राइबल्स रहते हैं उनके ट्रेडिशनल लाइफ को सिक्योर करने के लिए उस क्षेत्र को हम कहते हैं biosphere reserves या फिर bioreserves. ठीक है, next, area reserved for wildlife where they can freely use the habitats and natural resources. अब चिल्ड्रन उस एरिया को क्या कहते हैं जहाँ पे हम वाइल्ड लाइफ को रिजर्व करते हैं, और वो ऐसी एरिया जहाँ पे वो आराम से अपना जीवन निकाल सकते हैं हैबिटेट्स में, सारे नेचुरल यूज रिसोर्सेज को यूज़ कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का डिस्टर्बेंस नहीं होगा, very very strong restrictions are there, human activities वहाँ पर अलाउड नहीं होगी। ऐसे एरिया को what do we call? So children, इस प्रकार के एरिया को कहते हैं नेशनल पार्क। ओके, तो इतने सारे हमने नेशनल पार्क के नेम्स देखे, Corbett national park, Gir national park, ये सब क्या है, एरिया है जो कि रिजर्व किए गए हैं वाइल्ड लाइफ के लिए, है ना, एनिमल्स के लिए, ताकि वो आराम से घूम सकें अपने हैबिटेट्स में और जो भी नेचुरल रिसोर्सेज है उसका इस्तेमाल कर सकें, किसी भी प्रकार का वहाँ पे उनको प्रॉब्लम नहीं होगी और कोई भी किलिंग और पोचिंग वहां पर अलाउड नहीं होगी। उस एरिया को कहते हैं नेशनल पार्क।
Next, areas where animals are protected from any disturbance to them and their habitat. तो चिल्ड्रन, ये थोड़ा सा लेस रिस्ट्रिक्शन वाला एरिया है और उसका नाम है सेंचुरी। तो सेंचुरी में चिल्ड्रन थोड़े कम रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, मतलब थोड़े बहुत वहाँ पे इंटरफेरेंस हो जाता है ह्यूमन एक्टिविटीज़ का, लेकिन नेशनल पार्क में वेरी वेरी स्ट्रांग रिस्ट्रिक्शंस और bioreserves में तो आप सोच भी नहीं सकते, ठीक है। तो इसलिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में भी एनिमल्स रिजर्व रहते हैं, लेकिन चिल्ड्रन इन्हें किसी भी प्रकार के डिस्टर्बेंस से प्रोटेक्ट किया जाता है। ओके, इनके हैबिटेट को ही बचाया जाता है। लेकिन समटाइम्स व्हाट हैपेंस कि सेंचुरीज में उस प्रकार के पॉलिसीज नहीं अपनाए जाते जिससे उनको पूरी तरह से संभाल के रखा जाए, प्रोटेक्ट करके रखा जाए। कभी-कभी कुछ गड़बड़ी हो जाती है, दैट इज़ बिकॉज वहाँ पे कुछ, कुछ हद तक ह्यूमंस के इंटरफेरेंस हो जाते हैं and less restrictions are there, okay, as compare to the national park. National park में there are more restrictions, wild life sanctuaries में देयर आर लेस रिस्ट्रिक्शंस, ठीक है। बट येस, तीनों का एम तो एक ही है, to protect the wild life. Okay, so children, did you understand? और ये तीनों चीज़ें क्यों बनाई गई हैं? ताकि हम अपने इकोलॉजिकल सिस्टम को बैलेंस करके रख सकें, अपने एनिमल्स और प्लांट्स को बचा सकें। Okay, So children, this was the exercise of chapter bioreserves, जहाँ पे आपने कुछ important national park के बारे में डिस्कस किया, आपने उनके लोकेशंस को भी समझा और साथ-साथ हमने तीन डिफरेंसेस के थ्रू मैच द फॉलोइंग किए, जिसमें आता है national park, wild life sanctuary और bioreserves. Clear my dear students? So this is very very important topic when it comes to general knowledge, because many times such questions will come which is related to national park, wildlife sanctuaries and bioreserves. So children, Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जो देता है किंडरगार्टन से grade 12 free videos and free education, वो भी 100% free of cost without asking any coupon code. Yes, that is true. साथ साथ आप Magnet Brains में बाकी चीज़ों की प्रिपरेशन कर सकते हैं। आप Magnet Brains में हिंदी का कंटेंट भी देख सकते हैं। यस, आप हिंदी के सारे कोर्सेज पढ़ सकते हैं और साथ ही साथ अगर आपको ओलंपियाड, एनटीएससी किसी भी प्रकार के कंपटीशन को तैयार करना है तो आप Magnet Brains में हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको Magnet Brains से बहुत ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई भी जानकारी चाहिए, तो Magnet Brains को आप हमें फॉलो कर सकते हैं। कहाँ पर? फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर। तो चिल्ड्रन बने रहना Magnet Brains के साथ, क्योंकि अगली बार मैं आने वाली हूँ एक नया वीडियो लेके with our new chapter children. Okay, so Magnet Brains को लाइक करते रहिए, फॉलो करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।